So welcome students, my IGNOU solutions, my name is Prerna and आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ BSWE 004 Introduction to Family Life Education के Solved Assignment 20 से इक्कीस तक के लिए। यानी कि जिन स्टूडेंट्स ने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया है, ये असाइनमेंट केवल उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है। एंड स्टूडेंट्स, अगर आपको इन Solved Assignment का PDf चाहिए तो आप हमें गिवन नंबर पर व्हाट्सअप कीजिए। एंड अदरवाइज़ जब मैं आपको सॉल्यूशंस दिखाऊं तो आप इजीली वीडियो को पॉज करके आप उन सॉल्यूशंस को नोट डाउन भी कर सकते हैं। एंड स्टूडेंट्स, आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आप किस तरीके से आप किस तरीके से आपको अपने असाइनमेंट को बनाना चाहिए। एंड बहुत से स्टूडेंट्स अक्सर असाइनमेंट के दौरान बहुत सारी मिस्टेक कर देते हैं जो आपको नहीं करनी है, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। एंड स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आने वाली वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं students, BSWE 004 Introduction to Family Life Education. तो इसके Solved Assignment हैं आपके 20 से इक्कीस के। सो फर्स्टली स्टूडेंट्स, मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी किस अकॉर्डिंग से आपके जो असाइनमेंट है उसका फॉर्मेट होता है और किस तरीके से आपको उस फॉर्मेट को फॉलो करके अपने असाइनमेंट को बनाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नोट दे रखा है। फर्स्टली आपको नोट में बता रखा है answer all the 5 questions, यानी कि इस असाइनमेंट में आपको 5 क्वेश्चंस दिए गए हैं एंड सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको देने हैं, कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है, ठीक है। एंड सेकंड आपका नोट है all questions carry equal marks, यानी कि इस असाइनमेंट में आपको जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं वो सभी क्वेश्चंस आपके इक्वल मार्क्स के हैं। एंड थर्ड आपका नोट है answer to question number 1 and 2 should not exceed 600 words each, यानी कि आपका जो क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 है उसको आपको 600 वर्ड्स तक ही लिखना है। यानी कि जब आप क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 को जब आप अटैम्प्ट करेंगे, उनके आंसर को आप लिखेंगे तो उनके आंसर आपको लिखने हैं 600 वर्ड्स तक, ठीक है, आप उससे ज़्यादा नहीं लिख सकते। तो इस तरीके से आपको इस नोट को बहुत ही केयरफुली से पढ़ लेना है एंड तभी आप अपने जो आपका असाइनमेंट है उसको आप बनाएं। एंड फर्स्टली स्टूडेंट्स, आपको क्या करना है, जब आप, जब आप क्वेश्चंस लिखें, जब आप उसका आंसर लिखें तो फर्स्टली आपको क्वेश्चंस को बहुत ही ज़्यादा केयरफुली पढ़ना है एंड क्वेश्चन में क्या बोला गया है उसी से रिलेटेड आप अपने आंसर को एक्सप्लेन करें। एंड सेकंड आपको क्या करना है, कुछ स्टूडेंट्स करते हैं नॉर्मली जो आपके असाइनमेंट होते हैं जिसका आंसर होता है वो आप पैराग्राफ में लिखते चले जाते हैं, लिखते चले जाते हैं। अगर आप उसको कंटेंट वाइज एक्सप्लेन करें, ठीक है, कंटेंट वाइज एक्सप्लेन करें तो आपको जो आंसर है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है एंड इससे जो टीचर्स होते हैं इग्नू वाले वो भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं एंड आपको अच्छे मार्क्स देते हैं। तो आपको क्या करना है, अपने असाइनमेंट को कंटेंट वाइज एक्सप्लेन करना है एंड यही आपको अपने एग्ज़ाम में भी फॉलो करना है, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे अगर आप कंटेंट बनाना सीखेंगे बेस्ट से बेस्ट तो आप एग्ज़ाम में भी बना पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स।
Question number 1, discuss the concept of family life in the Indian context. ये आपका क्वेश्चन नंबर 2 है। ये आपका क्वेश्चन नंबर 3 है। Answer any two of the following in about 250 words each. यानी कि क्वेश्चन नंबर 3 में आपसे बोला गया है आपको, अ, एनी टू क्वेश्चंस के आपको आंसर लिखने हैं एंड उनके आंसर आपको 250 वर्ड्स में एक्सप्लेन करने हैं। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर 1 है इसका, what is the role of group worker in group formation stages. तो ये देखिए।
ये आपका क्वेश्चन नंबर 4 है, answer any 4 of the following questions in about 150 words. यानी कि क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे बोला गया है आपको एनी 4 क्वेश्चंस के आंसर आपको लिखने हैं एंड उनके आंसर आपको 150 वर्ड्स में एक्सप्लेन करने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका ए है, discuss the role of family in the process of value formation.
Question number 5, write short notes on any 5 of the following in about 100 words. यानी कि क्वेश्चन नंबर 5 में आपको शॉर्ट नोट्स आपको दिए गए हैं जिनके आंसर आपको 100 वर्ड्स में आपको एक्सप्लेन करने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका ये है social institution of family and marriage. So students, यहीं पे आपके BSWE 004 के जो Solved Assignment हैं वो आपके कंप्लीट होते हैं। एंड स्टूडेंट्स, अगर आपको इन असाइनमेंट का PDf चाहिए तो आप हमें गिवन नंबर पर व्हाट्सअप कीजिए एंड अदरवाइज़ आप इजीली वीडियो को पॉज करके आप इन सॉल्यूशंस को नोट डाउन भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस करा BSWE 004 Introduction to Family Life Education के Solved Assignment 20 से 21 तक के लिए। एंड स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को do like, share and comment करें। एंड नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक के ऊपर चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड स्टूडेंट्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें।